Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. मैं हूं आपका दोस्त शिवम मिश्रा और यहां पर मेरे प्यारे बच्चों डिस्कशन करने वाले हैं class 12th Biology का जो हमारा सेकंड चैप्टर है पुष्पों में लैंगिक जनन। वो बोर्ड परीक्षा 2021 के लिए, लिए सीरीज चला रहे हैं और लगातार सीरीज चलाई जा रही है। आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। तो इसमें जानेंगे जल परागण। जल परागण क्या होती है, जल परागित पुष्पों में क्या क्या विशेषताएं पाई जाती है, पर परागण से क्या क्या लाभ हैं, पर परागण से क्या क्या हानियां हैं, तो इन सभी को इसी में आज डिस्कशन करने वाले हैं, ठीक है ना, जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है बोर्ड परीक्षा 2021 के लिए हमारा अलग से। बाकी सिलेबस भी आपको उपलब्ध करा दिया गया है, इसको सिलेबस के तौर पर भी लिख सकते हैं क्योंकि वही चीज़ है, सिर्फ ये बोर्ड परीक्षा 2021 का स्पेशल क्लास कर दिया गया है फ्री में। बाकी नोट्स आपको तो हमारे टेलीग्राम चैनल पे और आपको अलग से वीडियोस के माध्यम से, Pdf के माध्यम से आपको प्रोवाइड ही किए जा रहे हैं लगातार। तो जल परागण क्या होता है सर्वप्रथम, तो जल द्वारा परागण को जल परागण कहते हैं। याद रखना, क्या लिखेंगे, जल द्वारा, जल द्वारा परागण को, जल द्वारा परागण को जल परागण, जल परागण कहते हैं, जल परागण कहते हैं, ठीक ना। अधिकांश, अधिकांश जलोद्भिद, अधिकांश जलोद्भिद पौधों में नरपुष्प, नरपुष्प से परागकण, परागकण जल के माध्यम से मादा पुष्प को वर्तिकाग्र तक पहुंचाए जाते हैं। मादा पुष्प को वर्तिकाग्र, वर्तिकाग्र पर पहुंचाए जाते हैं, ठीक ना। और जल परागण देखें तो यह मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं। क्या लिखेंगे, जल परागण, जल परागण मुख्यतः दो प्रकार के दो प्रकार के होते हैं। जल परागण मुख्यतः कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है हाइपो हाइड्रोफिली। पहला क्या होता है? हाइपो हाइपो हाइड्रो हाइपोहाइड्रोफिली। पहला हाइपोहाइड्रोफिली और दूसरा होता है हमारा एपी एपी हाइड्रो एपी हाइड्रोफिली। पहला होता है हाइपोहाइड्रोफिली और दूसरा होता है हमारा हपी हपी सॉरी हपी हपी नहीं एपी होगा, एपी हाइड्रोफिली होता है, ठीक है ना। और जैसे कि अगर मान लीजिए अगर कहेंगे सर इसको हम लोग परिभाषित कैसे करेंगे, तो सीधा लिखना है इसमें परागण जल के अंदर होता है। इसमें इसमें परागण जल के अंदर होता है। कहाँ पे होता है? तो जल के जल के अंदर होता है। इसमें जो परागण की क्रिया होती है वो किसमें होती है? जल के अंदर होती है, जिसे हम लोग हाइपोहाइड्रोफिली के नाम से जानते हैं। जैसे किसमें? जोस्टेरा में। किसमें? जोस्टेरा में। जोस्टेरा में जो जल परागण होता है वो जल के अंदर ही होता है। दूसरा होता है हमारा एपी हाइड्रोफिली। एपी हाइड्रोफिली इसमें परागण जल की सतह पर होता है। इसमें इसमें परागण इसमें परागण जल की सतह पर होता है। कहाँ पर होता है? सतह पर होता है। जैसे हमारी लेमना हाइड्रा और वैसेलेनिया। क्या है हमारा? लेमना हाइड्रीला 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 इत्यादि जितने भी होते हैं उसमें हमारी जो परागण की क्रिया होती है जल के अंदर ही होती है। फिर आती है जल परागित पुष्पों की विशेषताएं, ठीक है ना। तो हेडिंग क्या लिखेंगे? जल परागित पुष्पों की विशेषताएं। जल परागित पुष्पों की पुष्पों की विशेषताएं। जल परागित पुष्पों की विशेषताएं। तो जल परागित पुष्पों की विशेषताएं बहुत सारी होती है। पहली तो यह हमारे रंगहीन, गंधहीन और मकंद मरकंदहीन होती है। पहली क्या होती है? गंधहीन, गंधहीन और छोटे तथा रंगहीन होते हैं, रंगहीन होते हैं। इसमें जो पुष्प पाए जाते हैं। दूसरा, इसमें परागकण हल्के होते हैं। क्या होते हैं? हल्के परागकण होते हैं, हल्के परागकण होते हैं और जो कि तैर पर, जो कि ये सतह पर तैर सके, ठीक है ना। और हमारा क्या होती है? और ये होती है कि परागण के चारों ओर मोम जैसे पदार्थ की तह होती है। इन्हें जल को सड़ने से बचाती है, ठीक ना। इसके इसके चारों ओर चारों ओर मोम जैसी मोम जैसी सतह होती है, सतह होती है जो सड़ने से बचाती है, जो सड़ने से क्या होती है, जो सड़ने से बचाती है। ओके, अगला हमारा क्या होता है, अगला आपका होता है इसमें वर्तिकाग्र नम्य और चिपचिपा एवं न गीला वाला होता है। इसमें वर्तिकाग्र लंबा, चिपचिपा चिपचिपा एवं न गीला होने वाला होता है, न गीला होने वाला होने वाला होता है ना, जिसमें पाए जाते हैं। ओके, अगला देखेंगे पर परागण से लाभ। अब हेडिंग क्या डालेंगे, पर परागण से लाभ, पर परागण से लाभ। पर परागण से क्या क्या लाभ होते हैं, तो पर परागण से पहला लाभ ही होता है कि इसमें जो परागित पुष्प बने होते हैं वो फल बड़े होते हैं, भारी एवं स्वादिष्ट होते हैं तथा इसमें बीजों की संख्या अधिक होती है। पहला क्या है, पहला लिखेंगे पर परागित पर परागित पुष्पों पुष्पों से बनने वाले से बनने वाले फल बड़े, भारी एवं स्वादिष्ट स्वादिष्ट होते हैं होते हैं तथा इसमें तथा इसमें बीजों की संख्या बीजों की संख्या बीजों की संख्या क्या होती है हमारी, अधिक होती है, अधिक होती है। ठीक है, दूसरा हमारा क्या होता है, दूसरा होता है मेरे प्यारे बच्चों, पर परागण से उत्पन्न बीज भी बड़े, भारी, स्वस्थ एवं अच्छी नस्ल वाले होते हैं। क्या लिखेंगे, पर परागण पर परागण से उत्पन्न बीज से उत्पन्न बीज क्या होते हैं, बड़े और भारी होते हैं। ठीक है ना, भारी होते हैं। और हमारी क्या होती है इसमें, और हमारी क्या खासियत होती है इसमें, और ख़ास बात लिख सकते हैं, लिखना है तो आपको लिख लीजिए कि पर परागण से अनुवांशिक पुनर्योजन द्वारा विभिन्नताएं उत्पन्न होती है। क्या लिखेंगे, पर परागण पर परागण द्वारा द्वारा प्रकृति में स्वतः ही स्वतः ही स्वतः ही पौधे की पौधे की नई जातियां उत्पन्न होती है, नई जातियां उत्पन्न होती है, उत्पन्न होती है। ये पर परागित में क्या है, हमारे इसके लाभ हैं, क्या क्या लाभ होते हैं। अब आती है हानियाँ की। भैया अगर लाभ है तो हानियाँ भी होगी, तो हेडिंग क्या डालेंगे, हानियाँ, यानी कि पर परागण, पर परागण से हानियाँ। पर परागण से क्या क्या हानियाँ होती हैं, तो पर परागण से बहुत सारी हानियाँ होती हैं। पर परागण की क्रिया अनिश्चय होती है, क्या होती है, अनिश्चित होती है। पहली, पर परागण की क्रिया की क्रिया अनिश्चित होती है, अनिश्चित होती है, क्योंकि यह हमारे वायु और जंतु पर निर्भर होती है, इसलिए हमारी क्या होती है, अनिश्चित होती है। दूसरी क्या होती है, परागित करने वाले साधनों की समय पर उपलब्धता न होने से अधिकांश जो पुष्प होते हैं परागित होने से बच जाते हैं। क्या लिखेंगे, उपलब्ध उपलब्ध साधन की साधन की कमी होने से होने से अधिकांश अधिकांश पुष्प परागित नहीं होते हैं। ठीक ना, इसमें अधिकांश पुष्प क्या होते हैं, परागित नहीं होते हैं। तीसरा क्या कंडीशन आती है मेरे प्यारे बच्चों, पर परागण के लिए पुष्पों को एक दूसरे पर निर्भर रहना पड़ता है। पर परागण के लिए परागण के लिए पुष्प को पुष्प को एक दूसरे पर एक दूसरे पर निर्भर निर्भर रहना पड़ता है, रहना पड़ता है। ठीक है ना। और हमारी क्या होती है, पर परागित बीज सदैव संकर होते हैं। चौथा क्या होती है, पर परागित पर परागित बीज सदैव सदैव संकर होते हैं। क्या होते हैं, संकर होते हैं। ठीक है ना। और लिखना है तो एक लिख लीजिए, क्या लिख लेंगे, पर परागित पुष्पों पर परागित पर परागित पुष्पों विशेषकर विशेषकर वायु परागित वायु परागित पुष्पों में परागकण अधिक संख्या में नष्ट होते हैं। पुष्पों में पुष्पों में परागकण परागकण अधिक संख्या में अधिक संख्या में नष्ट होते हैं, नष्ट होते हैं। ठीक है, तो मेरे प्यारे बच्चों इतना सब आप नोट कर लीजिए जो कि आप लिए इंपॉर्टेंट है Board Exam 2021 के लिए। और ऐसे वीडियोस पाने के लिए चैनल को subscribe करके रखिए। ओके दोस्तों, thank you, जय हिंद।